जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको कुछ भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। राशि का जो योग है बहुत ही अच्छा है, ग्रहण का राशि परिवर्तन हो रहा है। बुध जो कि इस वक्त मीन राशि में है, 30 मार्च की शाम छः बजकर के उनतालीस मिनट पर मीन राशि में ही उदित होंगे। उदित होकर बुध अगले दिन 31 मार्च को मेष राशि में प्रवेश करेंगे। यह बदलाव राशि चक्र की चार राशियों के लिए शुभ नहीं माना जा रहा और आपको अपने जीवन में आने वाले उतार चढ़ावों का सामना करना पड़ेगा। लेकिन कुछ राशियों के लिए यह योग गुरु, सूर्य और बुध का योग बहुत ही अच्छा रहने वाला है। वृषभ राशि में बुध पांचवें भाव के स्वामी माने गए हैं और यह आपकी कुंडली के बारहवें भाव में उदित होंगे। आपके लिए बुध की स्थिति में यह बदलाव अनुकूल फल देने वाला है नहीं है। इस वक्त आपके जीवन में कई प्रकार के उतार चढ़ाव आ सकते हैं। परिवार के किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर काफ़ी परेशानी व पढ़ाई करने वाले छात्रों को किसी कारण से पढ़ाई छोड़नी पड़ सकती है। आर्थिक मामलों में उतार चढ़ाव आ सकते हैं और करियर के मामले में भी कई चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए विशेष रूप से आपको बुधवार के दिन गणेश जी की पूजा करनी है और साथ ही आपको गौ माता को हरा चारा भी खिलाना है। दोस्तों, कई राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं जिनको विशेष लाभ मिलने वाले हैं। बुध, गुरु, सूर्य ये बहुत ही शुभ स्थिति में है जो कई राशियों को विशेष लाभान्वित करेंगे। कर्क राशि में बुध बारहवें और तीसरे भाव के स्वामी माने जाते हैं। गोचर के वक्त आपके दसवें भाव में उदित होंगे। आपकी कुंडली में बुध की यह स्थिति अनुकूल नहीं मानी जा रही है और आपके किसी कारण से समाज में बदनामी हो सकती है। साथ ही लाइफ में भी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इस वक्त आपकी बातों का गलत अर्थ निकाला जा सकता है, यहाँ तक कि नौकरी छूटने तक की नौबत आ सकती है। इसलिए बुधवार को पांच कन्याओं को मीठा जरूर खिलाएं। बुध आपकी कुंडली में शुभ नहीं माने जा रहे, इसलिए विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। दोस्तों, कुछ राशि ऐसी हैं जिनके लिए बहुत ही अच्छा है, जैसे मेष राशि, मिथुन राशि, साथ ही सिंह राशि, तुला राशि, धनु राशि, कुंभ और मीन राशि। ये राशियां ऐसी हैं जिनके लिए यह योग बहुत ही शुभ माना जा रहा है। दोस्तों, उदित होते समय बुध आपके आठवें भाव में उदित होंगे। कन्या राशि वालों के लिए यह योग ज़्यादा शुभ नहीं है। उदित होते समय बुध आपके आठवें भाव में उदित होंगे। आपकी आर्थिक स्थिति कमजोर पड़ सकती है। परिवार के किसी सदस्य की सेहत पर काफ़ी खर्च हो सकता है। आर्थिक मामलों में आपको बजट बनाकर चलने की ज़रूरत है, इसलिए विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। नौकरी बदलने की अभी आवश्यकता नहीं है।
कुंभ राशि, कुंभ राशि में बुध पाँचवें आठवें भाव के स्वामी माने जाते हैं और यह आपके तीसरे भाव में उदित होंगे। इस वक्त आपको छोटे भाई बहनों के साथ संबंधों का किसी मनभेद का सामना करना पड़ सकता है। राज प्रमोशन के रास्ते में बाधाएं आ सकती हैं। साथ ही और किसी परेशानी में आपको उलझना पड़ सकता है, इसलिए गौ माता की प्रतिदिन सेवा करें, गौ माता को हरा चारा खिलाएं और साथ ही भगवान गणेश जी की पूजा भी करें, जिससे आपके योग और ज़्यादा प्रबल होंगे। तो जो राशि हमने बताई है, इन राशि वालों को विशेष रूप से ध्यान रखना होगा और जो भाग्यशाली राशि बनाई बताई है उनको हर प्रकार का सुख और वैभव प्राप्त होगा।